chandinichowk से congress पार्टी ने अपने वरिष्ठ नेता JP Aggarwal को अब लोकसभा चुनाव में मैदान में उतारा है। खुद JP Aggarwal इस वक्त हमारे साथ हैं बातचीत के लिए। जेपी जी, क्या मानते हैं, सबसे पहला सवाल, क्या चुनौती आपको लग रही है इस बार?
सर, मुझे नहीं लगता कोई बहुत बड़ी चुनौती है, क्योंकि लोकसभा का चुनाव है और जो मौजूदा सरकार है वो जो स्थानीय मुद्दे हैं उसमें सौ फीसदी फेल है। कोई ऐसा मुद्दा नहीं है। जैसे आप महँगाई देख लें, क्या बुरी हालत है, लोग उस महँगाई की मार से उबर नहीं पा रहे। घर का जो बजट है वो लोगों का बिगड़ गया। आप उसके बाद बेरोजगारी देख लें, जो पहले हमारे समय में नौजवान स्कूल और कॉलेज से निकल के सीधे उसको कहीं ना कहीं कॉल सेंटर में, किसी इंडस्ट्री में कहीं ना कहीं नौकरी मिल जाती थी, सरकारी नौकरी मिल जाती थी। सब बंद है, सरकारी नौकरी भी बंद हो गई, तो लोग कहाँ जाएं? और जो हमारे व्यापारियों की समस्या है, जिस तरह के कानून ये बना देते हैं, जमबर्जिया बना दिया और कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है। आप ताज्जुब की बात यह है कि पिछले दस साल में इस सरकार में दिल्ली के इतने सांसद रहे, किसी की आवाज़ सुनी आपने? तो सवाल ये कोई तो हो जो आवाज़ लगाए, आवाज़ उन कानों तक पहुंचे।
प्रवीण जेपी जी, प्रवीण खंडेलवाल ये दावा करते हैं कि पिछले कई वर्षों से वो व्यापारियों की, देश भर में व्यापारियों के मुद्दे उठाते रहे हैं, कैट करके उनकी एक संस्था भी है। तो आपको प्रवीण खंडेलवाल आपके सामने आपको लगता है कितनी बड़ी चुनौती है?
नहीं, सवाल ही नहीं है। मैं इंडिविजुअल किसी के बारे में कोई बात नहीं करना चाहता। कोई किसी ने सुना उन मुद्दों को? मैं ये कहता हूं कि मेरा रिकॉर्ड है पार्लियामेंट का, आप उठाकर देखिए, मेरी पार्लियामेंट प्रोसीडिंग्स की जो रिकॉर्डिंग है वो आप उठाकर देखिए कि मैंने सरकार के सामने किस तरह सवाल रखता था। मैं, हमारा काम है सवाल रखना, सर, सिर्फ सरकार की चमचागिरी करना है, सरकार की हाँ करना हमारा काम नहीं है। तो भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं उन्होंने अपनी सरकार के सामने कौन से मुद्दे रखे, कौन से सवाल रखे, मुझे नहीं लगता किसी ने सुना उनको।
लेकिन जेपी जी, एक बात है कि अगर 2014 के चुनाव में देखें, 2019 के चुनाव में देखें, दोनों ही चुनावों में सात के सात सीटें दिल्ली की बीजेपी की झोली में गई। इस बार आप चुनावी मैदान में हैं, आपको क्या लगता है? आप लंबे समय तक दिल्ली में राजनीति आपने किया है, क्या लगता है आपको 2024 में?
चार सौ पार वाले दो सौ पर रह जाएंगे।
नहीं तो वो तो दावा कर रहे हैं कि अब की बार 400 पार।
तो कोई भी कर सकता है, दावा करने को रोक सकता है कोई किसी को।
ये बताएं कि chandinichowk से संदीप दीक्षित और अलका लांबा भी टिकट की रेस में थे, आपको पार्टी ने उम्मीदवार अब बना दिया, कह रहे हैं कि संदीप दीक्षित नाराज हैं, कैसे देखते हैं?
नहीं, देखिए, मैं एक बात बताऊं, पार्टी में काम करने वाला हर व्यक्ति बराबर होता है। मैं उम्र में बड़ा हो सकता हूं, लेकिन मैं भी उन्हीं के साथ लाइन में खड़ा हूं। किसी को मौका मिला, मुझे मौका मिला, मैं चुनाव लड़ रहा हूं। उनमें से किसी को मौका मिलता वो चुनाव लड़ते, छोटे वो भी नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा मैं उनसे कोई बहुत बड़ा आदमी हूं, हम सब बराबर हैं। पार्टी बिल्कुल मनाएंगे, हमारे दोस्त हैं, हमारे भाई हैं वो।
नाराजगी होगी तो मना लेंगे।
हमने एक साथ दिल्ली में काम करा है,
chandinichowk ऐतिहासिक जगह है, डॉक्टर हर्षवर्धन वहां से दो बार से सांसद रहे, अब प्रवीण खंडेलवाल मैदान में। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि वो कौन से मुद्दे हैं जिन मुद्दों को लेकर आप जनता के बीच जाएंगे? क्योंकि दिल्ली में फिलहाल देखें जेपी जी, आपने दिल्ली congress को लीड भी किया है कि अभी बहुत अच्छी स्थिति नहीं है, आपके एक भी विधायक नहीं है, एक भी सांसद नहीं है। ऐसे मुश्किल वक्त में आपको लगता है कि किस किन मुद्दों के साथ जाएंगे आप जनता के बीच?
सर, हमारा हमेशा मानना मेरा ये रहा है कि जो लोगों के मुद्दे हों, कमजोर के मुद्दे हों, गरीब आदमी के मुद्दे हैं, व्यापारी के मुद्दे हैं, जोर से उठाएंगे। जैसे पहले उठाते रहे उस आवाज में बिल्कुल कमी नहीं आएगी। आप मेरी परफॉर्मेंस देखें, पार्लियामेंट की जो अखबार में भी आई थी, जेपी द बेस्ट पार्लियामेंटेरियन, और सबसे ज़्यादा सवाल मेरे थे, सबसे ज़्यादा डिबेट में हिस्सा मेरा था, तो वो सारी चीज़ें मैं उसमें कोई कमी नहीं आने दूंगा।
कोई खास रणनीति, चूंकि कल ही आप, आपको कैंडिडेट बनाया गया, क्या खास रणनीति, कुछ किस रणनीति के साथ उतरेंगे? कुछ सोचा आपने, कुछ प्लान किया?
अभी कल तो मेरा कैंडिडेचर हुआ है तो समय लगेगा। और वही जो साधारण चीज़ें होती है, कोई चुनाव में कोई बहुत बड़ी नई चीज़ नहीं होती कभी भी। लोगों के दिल में आपको जगह बनानी होती है, वो हमने पिछले अपने पूरे 40 साल में बनाई है। लोगों के दिल को छुआ है, उनकी परेशानी के समय उनके साथ खड़े रहे। कोरोना का समय आया, उसमें 24-24 घंटे हम लोगों के साथ खड़े रहे, उनके लिए काम करा। वो हमारे लोग थे दिल्ली वाले, तो इसलिए हमको उनसे दूर चले गए और आज आके खड़े हो गए तो शायद कोई नहीं सुनता।
नहीं, एक चीज तो है जेपी जी, आपका जितना लंबा सियासी अनुभव है उसके मुकाबले प्रवीण खंडेलवाल का सियासी अनुभव बिल्कुल नहीं है। लेकिन उन सब के बीच जो आप कहने की एक जो सबसे बड़ी बात है कि जनता के मुद्दों को लेकर जनता के बीच जाएंगे, ये स्ट्रेटजी रहने वाली है।
होना भी यही चाहिए। अगर हम सियासी आदमी हैं, राजनीतिक राजनीतिक पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, तो जनता के मुद्दों को जोर से उठाना चाहिए, चाहे कोई सरकार हो। उस समय आप उनके प्रतिनिधि हैं लोकसभा में।
तो ये 400 पार का जो नारा है, इससे कुछ दबाव महसूस कर रहे हैं क्या बीजेपी?
बिल्कुल नहीं, एक परसेंट भी नहीं। आप देख रहे हो कि क्या हालत हो रही है, चारों तरफ जो उनके नुमाइंदे जा रहे हैं चुनाव में, उनको भगा रहे हैं लोग। आपके टेलीविजन में मैंने कई जगह देखा, सोशल मीडिया पे देखा, लोग उनको सुनने को तैयार नहीं है क्योंकि पांच साल बाद जा रहे हैं।
ठीक है, बहुत धन्यवाद। तो ये थे Jai Parkash Aggarwal, चांदनी चौक से congress के उम्मीदवार, और इनका साफ तौर से कहना है कि इनका सीधा फॉर्मूला है, जनता के मुद्दों को लेकर जनता के बीच जाएंगे और पूरी ईमानदारी के साथ जनता के मुद्दे को उठाएंगे। ब्रजनिस रोहित कनौजिया के साथ सुमंत कुमार, टीवी नाइन।